वेलकम गाइस, आपका स्वागत है हमारे चैनल पर Dream High Academy में। और आज का लेक्चर है हिस्ट्री का। इससे पहले भी हमने हिस्ट्री के लेक्चर स्टार्ट किए हैं और हमने पहले पढ़ा जो कि गवर्नर जनरल्स ऑफ बंगाल, उसके बाद गवर्नर जनरल्स ऑफ इंडिया, उसके बाद गवर्नर जनरल्स जो कि कन्वर्ट हो गए फिर यानी एटीन फिफ्टी सेवन जो रिवोल्ट हो गए उसके बाद वहाँ पे गवर्नर जनरल वाइस राय में तब्दील हो गए। सिर्फ एक टाइटल तब्दील हो गया, बाकी कुछ ख़ास तब्दीलियाँ नहीं हुई। तो आइए अब पढ़ लेते हैं। इससे पहले हमने पढ़ा था लॉर्ड रिपन। लॉर्ड रिपन के बाद लॉर्ड डुफेरन आते हैं और उनका दौर शुरू होता है 1884 से लेके 1888 से। देखिए, हमेशा एक या एक चीज़ याद रखना कि गवर्नर जनरल से ऑलवेज आस्क्ड क्वेश्चन, हमेशा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं गवर्नर जनरल से। गवर्नर जनरल से हमेशा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और, और इन्हीं के दौरान, इन्हीं के दौर में, उन्हीं के हुकूमत में ऐसी चीज़ें होती है जो कि 1947 तक वो चलती है। यानी हुकूमत तो यही चलाते थे ना, और जो भी जो भी चीज़ें होती थी एडमिनिस्ट्रेटिव वो यही करते थे। तो दैट मीन्स कि हमें पहले किसको पढ़ना है, गवर्नर जनरल्स को। तो उससे हमारा जो कॉन्सेप्ट है वो थोड़ा सा क्लियर हो जाएगा। उसके बाद जो चीज़ें हमें थोड़ी सी विस्तार से पढ़नी होगी वो हम आराम से पढ़ेंगे। तो आइए हम डुफरिन की बात करते हैं, उसकी उन्होंने क्या ख़ास काम किया। थर्ड बर्मीज़ वार, जी हाँ, इतना सा याद रखिएगा कि third Burmese war Lord Dufferin के दौरान हुई थी। Foundation of Indian National Congress, जी हाँ, ये हमें अलग से ये टॉपिक पढ़ना है, लेकिन इतना सा याद रखना कि लॉर्ड डुफरिन उस वक्त गवर्नर जनरल थे जब इंडियन नेशनल कांग्रेस बनी। और ये किसने बनाया ये आपको अभी भी पता होगा, ए ओ ए ओ ह्यूम ने बना बनाया था। लेकिन यहाँ पे एक क्वेश्चन, यहाँ पे ये वाला क्वेश्चन लॉर्ड क्रॉस, ये क्वेश्चन तो हमें सबको पता है कि it was founded by A O Hume और इसमें इतने डेलीगेट्स थे, यहाँ पे हुआ, बॉम्बे में हुआ, यहाँ पे हुआ। तो लेकिन ये क्वेश्चन, ये वाला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बन जाता है यहाँ पे, क्योंकि इसकी नज़र, इसकी तरफ बहुत कम नज़र जाती है कि इसको किसने वहाँ पे प्रिजाइड किया था। यहाँ के ये कह सकते हैं कि उस वक्त सेक्रेटरी कौन थे, सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हमेशा ही लॉर्ड गवर्नर जो गवर्नर जनरल जो होते थे वो उसके साथ एक सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हुआ करता था। जी हाँ, और उस दौरान सेक्रेटरी ऑफ स्टेट कौन थे, लॉर्ड क्रॉस। जी हाँ, लॉर्ड डुफरिन के दौरान ये चीज़ें हुई। सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ थी foundation of Indian National Congress, जो कि इम्पोर्टेंट रोल प्ले करती है आज़ादी लेने में, आज़ादी हासिल करने में। उसके बाद लॉर्ड लैंसडाउन आती है 1888 से लेकर नाइन, एटीन नाइन्टी फोर तक। इनके दौरान हमने ये भी पढ़ा था कि सॉरी, इससे पहले हमने ये पढ़ा था लॉर्ड रिपन के दौरान कि फर्स्ट फैक्ट्री एक्ट आया था वहाँ पे, और वो फैक्ट्री एक्ट फैक्ट्री एक्ट किस लिए था? ताकि जो बच्चे हैं फोर्टीन ईयर से नीचे उनको फैक्ट्रीज में काम करने की इजाज़त नहीं है। तो अब उन्होंने एक और एक्ट पास किया यहाँ पे, लेकिन इस वक्त गवर्नर जनरल बदल गए, लॉर्ड लैंसडाउन है। और उन्होंने क्या कहा, इन्होंने कहा कि granted weekly holiday and stipulated working hours for women and children. जी हाँ, जो वुमेन और चिल्ड्रन के लिए कुछ अलग आवर्स उन्होंने तय किए, यानी एक तरह से हॉलीडेज़ उन्होंने कहा कि छुट्टियाँ होनी चाहिए, यानी कुछ काम आसान किया। और ये वाला Indian councils act of nineteen hundred, eighteen hundred ninety two, ये हमें अलग से पढ़ना है, इसके अलग से पॉइंट इससे। और यहाँ पे इंडियन नेशनल कांग्रेस का ये जो पोर्शन है ये भी अलग से पढ़ना है हमें। तो इतना सा आप फिलहाल याद रखिएगा कि किस गवर्नर जनरल के दौरान कौन-कौन सी चीज़ें हुई। उसके बाद लॉर्ड एलिगन सेकंड, ये बात आपको बिल्कुल पता होनी चाहिए कि लॉर्ड एलिगन फर्स्ट कहाँ का दौर कहाँ था, कब था और कितने समय तक थे वो governor general. Lord Elgin first की बात कर रहा हूँ यहाँ पे, ये तो सेकंड है, ये तो सेकंड है, लॉर्ड एलिगन सेकंड है। लॉर्ड एलिगन फर्स्ट का दौर कब से स्टार्ट होता है वो आपको देखना है, पीछे हमारे जो वीडियोस है उसमें से आप जाके देख सकते हैं वो। इसमें क्या होता है, ये, ये वाला क्वेश्चन, ये वाला यहाँ पे चपीकर ब्रदर्स, चपीकर ब्रदर्स को ज़रूर याद रखिएगा। Assassination of British officials by the Chapekar brothers of Poona in 1897। सबसे ज़्यादा ये जो क्वेश्चन है ये सिविल सर्विसेज में पूछे जाते हैं, ये पूछे गए हैं कि assassination of two British officers by the Chapekar brothers of Poona in 1897। Chapekar brother, देखो ब्रिटिश उस वक्त पावरफुल थी और उनके खिलाफ कुछ खास लोग आ, एक्ट नहीं कर पाते थे, कुछ खुल के नहीं बोल पाते थे, लेकिन जो भी चीज़ें होती थी एग्रेशन में वो ज़रूर यहाँ पे मेंशन किए जाते हैं। Indian History में उसका अलग एक मकाम है, तो यहाँ पे ये ज़रूर याद रखिएगा चपीकर ब्रदर्स। उसके बाद ग्रेट फेमीन आता है। जी हाँ, फेमीन यानी एक जो फेमीन इस वक्त आप जैसे कर-, कोरोना है, आप ऐसे ही मानो कि एक फेमीन वबा जिसको हम कहते हैं, तो वो फेमीन से क्या होता है कि वो उसको ग्रेट फेमीन का नाम दिया जाता है। और वो किसके दौरान आता है, किस गवर्नर जनरल के दौरान, ये देखिएगा Lord Elgin second. Lord Elgin first भी होगा, लेकिन ये ग्रेट फेमीन किसके दौरान आता है, लॉर्ड एलिगन सेकंड के दौरान। और कौन सा कमीशन बिठाया जाता है इस फेमीन को देखने के लिए, Lyall commission. Lyall commission was established. Then किसका नाम आता है? लॉर्ड कर्जन। लॉर्ड कर्जन का दौर कुछ एग्रेशन में से भरपूर था और कुछ काम भी उन्होंने अच्छे किए सोसाइटी के लिए। लॉर्ड कर्जन का दौर 1899 से लेकर 1905 तक ancient monuments preservation act of 1905 उन्होंने आ, पास किया। उसके बाद establishment of an agricultural research institute at Pusa in Delhi. Agriculture department किसने इंट्रोड्यूस किया यह भी मैंने आपको पढ़ाया है, पीछे वीडियोस में आप जाके देख सकते हो। उसके बाद पार्टीशन ऑफ बंगाल होता है 1905, ये अलग से हम पढ़ेंगे, लेकिन पार्टीशन ऑफ बंगाल किसने किया था? लॉर्ड कर्जन ने। Lord Minto second, Lord Minto second, अब हमने पढ़ा लॉर्ड, इससे पहले हमने लॉर्ड एल्गिन सेकंड पढ़ा, लॉर्ड एल्गिन फर्स्ट पढ़ा, लॉर्ड मिंटो फर्स्ट भी है, लॉर्ड मिंटो सेकंड भी है, लॉर्ड हार्डिंग भी है फर्स्ट और लॉर्ड हार्डिंग सेकंड भी है। ये दो तीन चीज़ें हैं, ये याद रखना इनका दौर कब आता है। लॉर्ड मिंटो के दौरान क्या होता है, एक तो स्वदेशी मूवमेंट होता है 1905, ये इसके बारे में मैं आप कमेंट कीजिएगा कि स्वदेशी मूवमेंट को हेड कौन करते थे, ये 1905 में हुआ था। फाउंडेशन ऑफ मुस्लिम लीग किस किस ने की थी, ये आप कमेंट में ज़रूर लिखिएगा, थोड़ा सा आपको भी मेमोराइज़ करने में ना इजी हो जाएगा। सूरत सेशन कब हुआ था और सूरत सेशन क्यों इम्पोर्टेंट है, इसमें कौन कौन सी चीज़ों के दरमियान इख्तलाफ हुए थे, पार्टीशन हुआ था एक तरह से, आ, मतलब एक पार्टी के दो पार्टी हुई थे, तो वो कौन कौन सी पार्टीज़ थी, तो वो आप मुझे कमेंट में बताए बताइएगा। उम्मीद करता हूँ कि आज का लेक्चर आपको पसंद आया होगा। आगे भी हम लेक्चर्स आपको लेके आएंगे हिस्ट्री के रिलेटेड, और इंडियन ज्योग्राफी का ऑलरेडी चल रहा है, और उसके साथ साथ इंग्लिश के भी हम लेक्चर्स लेके आएंगे। उसके साथ साथ हम बाकी जो एसएसबी के जो सिलेबस अकॉर्डिंग टू सिलेबस हम वो भी कवर करने की भरपूर कोशिश करेंगे। आप बस लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.